आज मैं राजस्थान की ऐसी डिश बनाने जा रही हूँ जो आप सभी को बहुत पसंद आएगी। आज हम बनाने जा रहे हैं aam ka churma, जो कि राजस्थान में बहुत ही ज़्यादा फेमस है और चूरमा तो राजस्थान में बनाया ही जाता है हर त्यौहार पे। दाल बाटी चूरमा यहाँ की बहुत ही फेमस है राजस्थान की, लेकिन aam ka churma भी बहुत ही अच्छा लगता है। उसमें हम एक aam ka churma भी बनाते हैं दाल बाटी चूरमे में। तो एक नॉर्मल चूरमा बनता है, एक aam ka churma बनता है, जिसमें से हम बनाएंगे आज aam ka churma. उसके लिए मैंने एक आम को ले लिया है और उसको छील के और पीसेस में कट कर लिया है। कट करने के बाद उसको मैं मिक्सी में पेस्ट बना लूँगी। इस तरह से मैंने पेस्ट को बना लिया है और इसको मैं एक कटोरी में निकाल लूँगी। लगभग ये एक कटोरी पेस्ट होगा, एक कटोरी आम होगा, जैसे निकालने के बाद इसका पल्प एक कटोरी होगा। मैंने यहाँ पे दो कप आटा लिया है और आधा कप सूजी लिया है। आप चाहो तो एक कप सूजी, एक कप आटा भी ले सकते हैं। और मैंने इसको मिक्स करने के बाद एक चम्मच यहाँ पे आप देख सकते हो भर के घी डाला है मोरन के लिए, और घी को गर्म करना बहुत ज़रूरी है। और इस तरह से हम इसको हाथ से मिला लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से मिक्स कर रही हूँ। और जो हमने आम को पीस के रखा था उसको भी हम इसमें आटे में डाल देंगे। इस तरह से हम आम को डाल देंगे और हम ये आटा आम के पेस्ट से ही लगाएंगे, जितना हो सकता है आम के पेस्ट से ही लगाएंगे। और जैसे ही यह आम जैसे हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम दूध यूज में लेंगे, पानी हम इसमें यूज में नहीं लेंगे। इस तरह से मैंने ये आटा आप देख सकते हो अभी तक पानी दूध कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ और सिर्फ मैंगो से ही लगाया है। और अब हमें लगता है कि मुझे दूध की ज़रूरत है तो मैंने इसमें दूध थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के और इस आटे का डो तैयार कर लूँगी। इस तरह से मैं इसका आटा लगा लूँगी। आप देख सकते हैं मैं कैसे थोड़ा-थोड़ा दूध दूध डाल रही हूँ। और आटा हमें टाइट लगाना है, सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने आटा तैयार कर लिया है। अच्छी तरह से हम इसमें लोच दे लेंगे आटे में और अच्छी तरह हम आटा लगा लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने आटा लगा लिया है। और आटा लगाने के बाद हम इस तरह से हाथ से इतनी ही लोइयाँ लेंगे, ज़्यादा मोटी नहीं लेंगे। अगर हम इनको गोबर के छाने पे सेकते हैं तो मोटी भी सेक सकते हैं, लेकिन हमें इनके घी में फ्राई करना है तो इनको इस तरह से मुठड़ी में बना लेंगे, हाथ से इस तरह से मुठड़ी बना लेंगे। ये आप देख रहे हैं कि मैं किस तरह से मुठड़ी बना रही हूँ, तरह के मुठड़ी के रूप में इसको हम बना लेंगे। अब मैंने गैस पे चढ़ा दी है कढ़ाई और इसमें मैं डाल दूँगी घी। घी डाल देंगे। जैसे हम इसमें घी में फ्राई करेंगे तो इतना तो हमें घी लेना ही पड़ेगा कि ये घी में डूब जाए।
इस तरह से मैंने घी को गरम कर लिया है। गरम करने के बाद गैस को मैंने बिल्कुल कम कर दिया है और उसके बाद हम इसको डाल देंगे। ये मुठड़ी जो हमने आम वो चूरमे की बनाई है उसको हम डाल देंगे और धीरे धीरे गोल्डन फ्राई होने देंगे। इसको पहले हमें कम आंच पे थोड़ी देर के लिए फ्राई होने देना है, फिर मीडियम करना है, क्योंकि कम आंच पे सेकेंगे तो क्या है कि अंदर तक सिक जाएगी, नहीं तो ये ऊपर तक ही लाल हो जाएगी। ज़्यादा तेज़ आंच पे ये ऊपर से पूरी लाल हो जाएगी, अंदर से नहीं सिकेगी। इसीलिए हमें पहले कम आंच पे सेकना है और फिर बाद में थोड़ा सा हमें बढ़ा देने हैं गैस को और इस तरह से हमें फ्राई कर लेनी है। आप देख सकते हैं कि मैंने सीख चुकी है और मैं इनको निकाल लूँगी और हमारी जो बाकी मुठड़ी बची थी उनको भी मैं इसी तरह से इसमें डाल दूँगी और फिर से गैस को कम करके और फिर इनको फ्राई होने दूँगी। इस तरह से मैंने सारी मुठियाँ इसमें डाल दी है और थोड़ी देर के लिए हमें चलाना है और हमें बीच-बीच में इनको देखते भी रहना है। aam ka churma खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इस सीज़न में आम तो बहुत आ ही रहे हैं, तो एक बार aam ka churma बनाना तो बनता ही है। इसीलिए मैंने सोचा आ, इस सीज़न में aam ka churma नहीं बनाया है तो aam ka churma हम बना लेते हैं। मैंने ये सारी मुठरी सीख चुकी हैं और मैंने इनको इनको इस तरह से मैं टुकड़ों में तोड़ लूँगी जिससे ये ठंडी हो जाएंगी और हमें पीसने में भी आसानी होगी। इस तरह से टुकड़ों में तोड़ने के बाद हम इसको थोड़ी देर ठंडे होने देना है। उसके बाद मिक्सी के जार में डाल के और इन्हें हमें पीस लेना है। मिक्सी के जार में हम जितना आएगी उस हिसाब से डाल के और हम पीस लेंगे, इस तरह से पीस लेंगे। और अब मैं निकाल जो पिस गए नहीं पिसी हैं उनको हम वापस से मिक्सी के जार में डाल लेंगे। इस तरह से वापस से हम पीसेंगे इनको और फिर से हम उसको घुमा के और इस तरह से हम सारे चूरमे को पीस लेंगे। इसी तरह से हम मिक्सी पे पीस लेते हैं। अगर मिक्सी में पीसना चाहे तो ठीक है, नहीं हम वैसे भी इमाम दस्ते में भी चूरमे को कूट सकते हैं। और इस तरह से मैंने सारा चूरमा पीस लिया है और अब मैं इसमें डाल दूंगी बूरा मीठे के लिए। मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी बूरा। आपको मैं अंदाज़ा जैसे बता सकती हूँ कि मैंने दो कटोरी जैसे दो कप जैसे आटा लिया था तो उससे थोड़ा सा कम हमें बूरा लेना है, बाकी उतना ही लेना है क्योंकि मैंने सूजी भी ली थी तो दो कप तो बूरा इसमें डालना ही चाहिए इतने मीठे के लिए। इस तरह से मैंने एक कटोरी बूरा डाल दिया है और इसको मैं अच्छी तरह से हाथ से मिक्स कर लूँगी। और अब मैं इसमें घी डाल दूँगी। गरम घी डालना है हमें, घी को गरम करके और फिर डालना है। मैंने जिसमें मुठरी सेकी थी उसी घी को मैंने इसमें यूज में ले लिया है और इसमें उसी घी को मैंने डाल दिया है। और इसको हाथों से मिसलते हुए अच्छी तरह से हम इस तरह से मिसलते हुए और अच्छी तरह से हम मिसल लेंगे, मिला लेंगे घी को। हाथों से अच्छी तरह से मिसलना है घी, जिससे कि सारे सारे चूरमे में घी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। घी का मिक्स होना बहुत ज़रूरी है और जब भी इसमें टेस्ट आता है, सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से मिक्स कर रही हूँ। इसी तरह से हमें चूरमे को मिक्स कर लेना है। और हम इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम डालते हैं ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने डाला है खोपरा, जिसको मैंने कस लिया था। थोड़े से डाले हैं मैंने बादाम, थोड़े से डाले हैं मैंने काजू और मैंने थो, थोड़े से डाले हैं पिस्ता। ये देख सकते हैं मैंने पिस्ता भी इसमें डाल दिए हैं और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें मावा भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास मावा नहीं था। हम ऐसे भी बनाते हैं तो अच्छा टेस्ट आता है। जिसको मावा डालना हो वो मावे को गरम करके और फिर इसमें डालें। मावा डालते हैं तो गरम करके ही डालते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट आता है। और इस तरह से हाथों से मिक्स करके हमारा चूरमा रेडी है। आप देख सकते हैं चूरमा तैयार है। देख सकते हैं चूरमा दिखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी उतना ही टेस्टी था। एक बार आप बनाओ तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा।